अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, aneeza novel में आपका welcome है। नॉवल नेम है dil pahtar ka by rimsha Hussain, episode 5। नज़रें मिली, दिल धड़का, मेरी धड़कन ने कहा love you Aarzu, love you राजा होता है। आरज़ू जो सुबह होती ही बाहर गोल गोल घूम के गाना गा रही थी। roshna ने इसकी आखिरी लाइन पे मुस्कुराहट जब्त कर दी, कहा। हंसी इसको आरज़ू को दिख के आ रही थी, जिसके चेहरे से कहीं भी रात वाली नाराज़गी नहीं थी, क्योंकि आरज़ू कोई भी बात अपने दिमाग पर ज़्यादा सवार नहीं करती थी और ना ही ज़्यादा देर तक किसी से नाराज़ रह सकती थी। राजा कौन राजा, मैं किसी राजा बाजा को नहीं जानती। आरज़ू इसकी बात पर गोल घूमते हुए सोफे पे बैठ के बोली, खैर छोड़ो, गाना गा रही हूँ, खुशी की वजह जान सकती हूँ। roshna इसका चमकता चेहरा देखकर पूछा, हाँ क्यों नहीं, आप मेरी वन एंड ओनली सिस्टर हैं, ज़रूर बताऊंगी। आरज़ू ने खुश दिली से कहा, फिर रुक के बोली, ज़बीर भाई है ना, इनको फ़्लैट मिला है, कल नहीं बता पाई मैं, और खाला वाले रात आने वाले थे पर पता नहीं क्यों नहीं आए। आरज़ू ने आखिर में कंधे उचका दी, अच्छा माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है जिस वजह से वो आ जाएंगे। roshna इसकी बात समझ के बोली, हाँ और आप तैयार नहीं हुई कॉलेज के लिए? आरज़ू ने पैर हिलाते हुए पूछा। इसकी बात पर roshna को कल का वाक़या याद आ गया, जिससे फिर से उसको ज़्यादा गुस्सा आने लगा, जिसे दबा के वो आरज़ू से बोली, अम्मा ने कहा था वो लोग आएंगे, इसीलिए मैं और तुम आज छुट्टी कर लें। अच्छा आपके असाइनमेंट का क्या बना, जमा करवा लिया कंप्लीट करके? आरज़ू ने अनजानी में ही सही इसकी दुखती रग पर हाथ रख गई। इससे पहले वो जवाब देती, ज़रीना बेगम आरज़ू की पसंद का नाश्ता ले आई और इसके सामने टेबल पर रख के बोली, आरज़ू जल्दी से नाश्ता करो, रात में बिना खाए सो गई थी, तुम्हारी पसंद का पराठा बनाया है, वो भी ज़्यादा ऑयल डाल के। खैर है अम्मा, इतना प्यार। आरज़ू ने हैरत से अपनी माँ से पूछा, पहली दफ़ा तो नहीं कर रही हूँ, ऐसे हैरान हो रही हूँ। ज़रीना बेगम ने इसके माथे पर चिपत लगा के बोली, अम्मा आरज़ू को इतनी ज़्यादा ऑयली चीज़ें ना खिलाया करे, इसके लिए ठीक नहीं। roshna टेढ़ी नज़र से आरज़ू, आरज़ू को देखकर ज़रीना बेगम से बोली, मेरे साथ कौन सा शुगर का मिसला है जो ठीक नहीं। आरज़ू पराठे वाली प्लेट अपने हाथ में लेकर roshna को घूर के बोली, मेरी जान ऐसा नहीं बोलते, तुम्हारी वेट की वजह से बोल रही हूँ, ऐसे खाओगी तो फुटबॉल बन जाओगी। roshna इसके दोनों भरे हुए गाल खींच के कहा, आप ही ना करें। आरज़ू ने अपने गालों से इसके हाथ हटा के चीख के कहा, चीख क्यों रही हो, कौन सा दर्द होता है, और तुम्हारे है भी इतने नरम। roshna ने इसको चीखते देखा तो कहा, हाँ इसलिए तो पड़ हाँ इसलिए तो बड़े किए हैं, कहीं आप लोगों को चेहरे से ही ना हटा लूँ। आरज़ू ने अब मज़े से पराठा खाकर जवाब दिया।
अच्छा बातें छोड़ो, नाश्ते के बाद फ्रेश हो जाना तुम दोनों लोगों की खाला आती होगी। जरीना बेगम इनको हिदायत करती वहाँ से निकल गई। आपने सुना नहीं? अम्मा ने क्या कहा? आरज़ू ने roshna को खामोश देखा तो कहा, सुना क्यों नहीं? roshna ने नासमझी से जवाब दिया, नहीं वो आप अपने कमरे में फ़्रेश होने के लिए नहीं गई तो मुझे लगा आपने सुना नहीं। आरज़ू ने वजाहत दी, जा रही हूँ। roshna इसको कहती निकल गई। बस मेरा पेट भर गया, अशरफ ने alyadaan से कहा जो उसको सूप पिला रहा था। ज़्यादा अपनी मोबाइल यूज़ करने में बिज़ी था। ziyaad अपनी मोबाइल यूज़ करने में बिज़ी था। नर्स ने सुबह फजर के वक्त इसको यह दिया था। चार्ज होने के बाद वक्कास स्टूल पर बैठा और हुमायूं Ahmad सोफे पर एक दूसरे के कंधे पर सर रखे सोए हुए थे। कुछ चाहिए तो बताना, alyadaan ने हल्की मुस्कुराहट से कहा। Thanks. अशरफ ने मशकूक नज़रों से देखा, फिर ziyaad को देखा जो अनजान बन के बैठा था। कुछ दिन यहाँ रह के फीका खाना खाओ तो अक्ल ठिकाना है, फिर दोबारा यहाँ आने की ज़रूरत नहीं होगी। अक्ल होगी तो वो दुश्मनी लेने वाले काम भी नहीं करोगे और ना फिर कोई तुम्हें दिन दहाड़े मार के चले जाएगा। ziyaad मोबाइल पर नज़रें जमाता अशरफ से कहा, जिस पर वो मिस्कीन शक्ल बनाता alyadaan को देखा, जिसने हाथ खड़े कर दी, जिसका मतलब वो कुछ नहीं कर सकता। दोबारा ऐसा नहीं होगा, आप यहाँ से अब डिस्चार्ज करवा दें। अशरफ खुद ही हिम्मत जमा करते ziyaad से बोला, घर की फ़िक्र ना करो, इनको यही पता है कि तुम अपने दोस्त के घर हो। अगर तुम घर जाना चाहते हो तो मैं अभी डिस्चार्ज पेपर बनवाता हूँ, इसी से सूझे चेहरे से घर जाना, फिर बताना घर में सब कौन सा कारनामा अंजाम देकर आए हो। बताना इसके बाद ना तुम्हारे पास गाड़ी रहने देंगे तुम्हारे फादर और ना ही दोस्तों से ज़्यादा मिलना जुलना, फिर जी भर के घर पे टिकना। ziyaad की बात तो इसकी बोलती बंद हो गई, ये तो इसने सोचा ही ना था जो ziyaad ने कह दिया था। वकास साहब जो चुप था, दाद देती नज़रों से ziyaad को देखने लगा, जैसे कह रहा हूँ फिक्र भी एहसान करवा करने वाले अंदाज में कर रहे हो। वकास की नज़रों से ziyaad खाइफ होता बात बदल के बोला, तुम लोग कॉलेज नहीं जाओगे क्या? घर जाओ, फ्रेश हो जाओ। ziyaad ने कहते ही हुमायूं और Ahmad को कंधों से झटक दिया तो वो भी हड़बड़ा के उठ गए। क्या हुआ? Ahmad आंखें मसलता बोला, सुबह हो गई है जनाब, वकास ने बताया। इतनी जल्दी? हुमायूं शायद अभी अभी नींद में था। हाँ इतनी जल्दी, चश्मा पहनो अपना ताकि अब पता चले कि सूरज डूब के उभर गया है। वकास इसके पास आता इसके ग्लासेस इसकी तरफ बढ़ाते बोला, आप भी फ्रेश होने घर चला चले जाइए, मैं ठीक हूँ। अशरफ ziyaad के सुर्ख आंखें देखकर कहा, मुझे जब जाना होगा मैं चले जाऊँगा, अपने छोटे दिमाग पर जोर ना दिया ना, ziyaad ने संजीदगी से कहा। अच्छा तुम लोग जाओ, मैं ziyaad के साथ आऊँगा। alyadaan ने वकास Ahmad और हुमायूं से कहा, मैं तो कॉलेज नहीं जाने वाला। सरताज आज सर आज हफ़्ते पहले की की गई टेस्ट ज़ुबानी पूछने वाले हैं। वकास बदक के इनसे दूर होके बोला, जैसे वो ज़बरदस्ती इसको लेकर चले जाएँगे। तो करते ना याद, मैंने जो बात आसान कर दिए। हुमायूं ने चश्मा आँखों से नीचे करते घूर के वकास से कहा, नहीं हुए तो मैं क्या करता? वकास ने हाथ खड़े करके कहा। अहमद जो कॉलेज जाने का सोच बैठा था, वकास की बात पर इसको याद आया कि इसने अच्छे नंबर हासिल करने के चक्कर में जवाबात सारे लिखे थे और शॉर्ट भी नहीं किए थे। इसको पता इसको पता जो नहीं था कि एस सर ऐसा कुछ करने वाले थे। कॉपी तो वो सब हुमायूं की मदद से कर लेते थे, पर अब वो क्या करते, इसलिए अहमद भी अपना भरम रखने के लिए बोला, मैं भी नहीं जाऊंगा, मेरी नींद पूरी नहीं हुई है, ऐसे में क्या पढ़ूंगा। हाँ पहले तो जैसे तुम्हारी जहानत के चर्चे हैं ना, वकास ने घूर के कहा, सारे निकम्मे दोस्त मेरे ही होने थे। ज़ियाद इनकी बात पर जल के बोला तो सबने बेवक्त इसको घूरा तो ज़ियाद को एहसास हुआ वो क्या कह गया है, पर वो अनजान बनता मोबाइल में लग गया। जी आपने जैसे न्यूटन के तीन लाया याद करके रखे हैं, alyadaan ने मीठा सा तंज किया। और नहीं, ये बात अगर हुमायूं करता हमें अपनी बेइज्जती फील ना होती। वकास ने भी alyadaan का साथ दिया। निकल गया मुझसे और मैं खुद नहीं पढ़ता, वरना मेरा जैसा ज़हीन कहीं नहीं। ज़ियाद अपने कॉलर अकड़ाए, दुआ है मेरी तेरी बीवी रोज़ तुझसे ट्यूशन ले और किताबों से मुश्किल से मुश्किल सवाल तलाश करके तुम इसे इसका जवाब पूछें, तब पता चलेगा जब वो तुम्हें निकम्मा कहेगी। अहमद जो चुप था हाथ आसमान की तरफ करते बोला। इसकी बात पर अशरफ हंस दिया, जबकि बाकी सब ने आमीन कहा। मैं किसी टीचर लड़की से शादी करूँगा, ज़ियाद ने इसकी बात हवा में उड़ाई। तो आप लोगों को अब ज़बीर की शादी का भी सोचना चाहिए, माशाअल्लाह से सत्ताईस का हो गया है। अयाज़ अहमद साहब ने अब्बास साहब और नुसरत बेगम को देखकर कहा, जो कुछ टाइम पहले ही आए थे मिठाई लेकर, और ज़बीर की कामयाबी का बताया उन्होंने। चाहती तो मैं भी यही हूँ भाई साहब, पर ज़बीर शादी की बात पर टिकता ही नहीं, नुसरत बेगम ने अफसोस से कहा। ज़बीर काफ़ी ज़िद्दी है, मालूम है ना? ज़रीना बेगम हंस के बोली, हाँ जी यही है, वरना हम तो ज़बरदस्ती अपने वालिदैन से कहते थे कि हमारी शादी करवाओ, और अब वालिदैन ज़बरदस्ती करवा भी रहे हैं तो मना कर रहे हैं बच्चे। अब्बास साहब चाय का घूंट भर के बोले, शादी तो मैं बच्चों की राय होती है, यही करवानी चाहिए, वरना घर का सुकून ख़त्म हो जाता है। अयाज साहब ने तबसरा किया, ये तो है, पर ये चारों कहाँ हैं? नुसरत बेगम ने टीवी लाउंज में निगाह घुमाकर पूछने लगी। roshna के कमरे में है, ज़रीना बेगम ने बताया। aashir बताओ ना तुम्हारा टेस्ट कैसा है? aarzo ने तहब्बुज़ से पूछा। अभी तो कॉलेज से आया हूँ, सांस तो लेने दो। aashir जो कॉलेज से वापस वापस आकर अपने घर में कपड़े चेंज करने के बाद यहाँ आ गया था, aarzo के एक ही सवाल पर तप के बोला, ना बताओ आधे घंटे से जैसे तुम बिना सांस के जी रहे हो ना। aarzo से ज़्यादा तप के बोली, हाँ हाँ aarzo इनको छोड़ो, हम इनको नज़रअंदाज करते जैसे ये कह रहे हैं। ज़बीर जो उसके साथ ही था हंस के aashir और roshna की तरफ इशारा करके कहा, आप ही आप क्या लिख रही है? अब कौन सा असाइनमेंट मिला है? आरज़ू ज़बीर की बात पर मुस्कुराकर रोशना को देखकर सवाल करने लगी। सिर्फ सवाल ही करते हो होते सिर्फ सवाल ही करने होते हैं इसको। आशिर ने अपनी टांग उड़ाना ज़रूरी समझा। तुमसे बात नहीं कर रही, आरज़ू ने घूर के आशिर से कहा, फिर सवालिया नज़रों से रोशना को देखा। वही पहले जो था, मैं सर से एक दिन का टाइम मांगा, शुक्र है उन्होंने दे दिया। रोशना मसरूफ़ अंदाज में बोली, तो क्या वो पूरा नहीं हुआ अभी तक? आरज़ू ने दोबारा सवाल किया। इसकी बात सुनकर रोशना ने गहरी सांस लेकर सब कुछ बता दिया, जिस पर आरज़ू की हंसी निकल गई। पर रोशना के घूरने पर इसने जल्दी से अपनी उंगली होठों पर रख दी और हाथ से इशारा करके अपनी बात जारी रखने का इशारा किया। ये गलत हुआ आपी, इसको आपकी मदद करनी चाहिए थी। अगर माफ़ी नहीं मांगनी थी तो पर क्या बात हुई? इसने अपनी गलती सिरे से ही नहीं मानी। आशिर इसकी बात पर तासिफ से बोला, तो आप ही ने भी तो नहीं मानी ना? आरज़ू अब जो अपनी हंसी कंट्रोल करने के चक्करों में थी, आशिर की बात पर फ़ौरन बोली, मैंने किया नहीं माना और ये क्या मानना था, जबकि सरासर गलती इस तोते की आंखों वाली की थी। रोशना ने ज़ियाद की खूबसूरत हैज़ल ग्रीन आंखों के तोते का नाम दे दिया, जिस पर ज़बीर और आशिर के आशिर की हंसी निकल गई, जबकि आरज़ू ने बुरा मुंह बनाया। आप भी आपकी ये गलत है कि आप रास्ते में बैठकर अपने असाइनमेंट के पेपर खोल के बैठ गई। अपनी क्लास में आराम से भी तो ठीक करती या लाइब्रेरी में लाइब्रेरी में चली जाती। आरज़ू ने बड़े आराम से इसको अपनी गलती गिनवाई। रास्ते में नहीं थी, सीढ़ियों के करीब थी, जो कि कॉलेज के अंदर होती है और हर कोई वहाँ पढ़ता भी है, अपना काम भी करता है और बातें भी। रोशना ने घूर के अपनी छोटी बहन को देख के कहा, जो इसकी बहन होकर जिससे मिली नहीं थी, इसकी सगी हो रही थी। कहा, आप ही वहाँ तो हर कोई बातें करने के लिए बैठता है और ग्राउंड पर तो अगर स्पोर्ट्स गेम कोई कुछ खेले या कुछ, इसको देखने के लिए भी, पढ़ने के लिए लाइब्रेरी होती है। आपको चाहिए था वहाँ जाती और हाँ वहाँ फुटबॉल के कोई गेम खेलता। अगर इसकी बॉल उड़ती हुई आपको लगती तब आप क्या करती? और इस बेचारे को क्या पता था कि जहाँ से वो गुजर रहा है वहाँ कोई अपना असाइनमेंट बना रहा है। आरज़ू ने ज़ियाद की फुल सपोर्ट की, जिस पर रोशना ने सदमे की हालत में इसको और इन दोनों को देखा। वेल, इस बात पे तो मैं आरज़ू के साथ हूँ, ज़बीर ने हाथ खड़े करते कहा। ज़बीर भाई मतलब हद है, रोशना नरोटे अंदाज में बोली। पर भाई ये क्या बात हुई, कॉलेज में सारे रास्ते गुजरते हुए आप बिना ध्यान दिए कुछ भी फेंक दो। आप ही कह रही हैं कि वो सीनियर है तो इनको अपने छोटों को समझना चाहिए ना कि खुद ऐसे बिहेव करें। आशिर को रोशना ठीक लगी। जब मैंने कहा पानी गिराया तो ठीठ होकर कहता है कि पानी नहीं फ्रेश जूस था। रोशना ने आखिर में ज़ियाद की नकल करते कहा, हाँ हाँ आप ही जो गिराया वही बताएगा ना। आरज़ू ने अब की रोशना को चिढ़ाने के लिए ज़ोरदार कहकहा लगाया, जिस पर आशिर और ज़बीर की भी हंस पड़े। रोशना ने गुस्से से हाथ में पकड़ी पेन इसकी तरफ मारने के लिए उछाली, जो उसने कैच करके हंस के बोली, निशाना अम्मा से सीखे।
अशरफ के चेहरे के निशान हफ्ते के अंदर अंदर ठीक हो गए थे, जिससे वो अस्पताल से घर आ गया था। इसरार साहब और समाया बेगम को यही बताया था कि अपने दोस्त की तरफ था, जबकि ज़ियाद सिरे से अब इसको पहले की तरह नज़रअंदाज करने लगा था। पर यह हफ्ते में ज़ियाद इसके साथ ही रहा था और रात के वक्त वो चारों भी आ जाते थे। बकौल वकास के वो बोर होगा, इसीलिए कंपनी देने आते थे और इन सब ने कॉलेज जाना बंद कर रखा था सिवाय हुमायूं ने, क्योंकि इनके इम्तिहान करीब थे। Roshna ने अपने असाइनमेंट जमा करवा लिया था, दोबारा लिख के, और इसी बीच में आया साहब ने इस aarzo को भी मोबाइल गिफ्ट कर दिया था, जिसको देखने पर aarzo को यकीन नहीं हुआ था, पर वो ज़ोर से अपने बाप के गले लगकर शुक्रिया बोलती रही। Roshna परेशानी से अपने बैग में बैग में नोट्स तलाश कर रही थी जो इसको मिल नहीं रहे थे। वो थे भी इसके इसके स्ट्रिक्ट सर फयाज के, जो उन्होंने सब क्लास का कॉपी करने को कहा था, जो अब Roshna के पास थे और आज इसको वापस करने थे। वो ऐसे ही परेशान बैठी थी जब इसको याद आया कि वो इसने aarzo के बैग में रखे थे, वो और अपनी बैग में डालना भूल गई थी। ये ख्याल आते ही इसने अपने सर पर हाथ मारा और पागलों की तरह यहाँ तलाश कर रही थी और वो थे कहाँ। यार aarzo इतना बोरिंग सब्जेक्ट क्यों होता है? और यार aarzo फिज़िक्स इतना बोरिंग सब्जेक्ट क्यों होता है? महक ने बोर्ड पर टीचर को फ़िज़िक्स के कुछ सवालात लिखते देखा तो aarzo के कान के पास आकर बोली, क्योंकि इसको समझने के लिए अक्ल की ज़रूरत होती है और जिनको समझ नहीं आता इनको बोरिंग ही लगता है। aarzo बोर्ड पर लिखे सवाल अपने रजिस्टर पर उतार कर महक को कम अकल कहा, जो महक नहीं समझ पाई, पर इसकी सीट के पास बैठी रदा ने मुस्कुराहट दबाई। अच्छा तो क्या तुम्हें समझ आया? महक ने धीमी आवाज़ में पूछा ताकि इनकी टी, आवाज़ टीचर ना सुन पाए। कहा ना, अक्ल की ज़रूरत होती है और मेरे पास इतनी अक्ल नहीं कि मैं फ़िज़िक्स जैसा सब्जेक्ट समझ पाऊँ, aarzo ने जवाब दिया। तो गौर तो ऐसे कर रही थी जैसे फ़िज़िक्स की टीचर सब समझा रही थी, जैसे सारी फ़िज़िक्स की किताब जैसे सारी फ़िज़िक्स की किताब समझ में आती हो, याद हो। महक ने इसकी बात पर घूर के कहा, तुमने कहीं पढ़ा नहीं है कि behave like a fool, think like a brilliant. मैं इसकी मिसाल हूँ। aarzo ने रजिस्टर बंद करके आराम से महक को हंस के बताया, जिस पर महक दांत देती नज़रों से उसको देखने लगी। तभी क्लास में पियोन ने फिजिक्स फिजिक्स के टीचर से इजाज़त लेकर क्लास के अंदर आके बोला, aarzo Ayaz कौन है? पियोन ने पूछने पर कुछ मिनट तो वो घूर के पियोन को देखने लगी। फिर महक ने जब पीछे कमर पर उसको चुटकी काटी तो वो बुलबुला उठी। महक के घूर के वो खड़ी हुई और पियोन की तरफ देखते बोली, इतनी सी थी जब से मैं यहाँ पढ़ती हूँ और तब से आपको यहाँ काम करते देखा, पर आप अभी तक ये जान ना पाए कि aarzo Ayaz one and only इस क्लोज इस स्कूल में एक ही है।
आरज़ू बिना टीचर की मौजूदगी का सोचे पियोन को हाथ के इशारे से बताने लगी कि वो कितनी छोटी थी जब से वह यहाँ पढ़ने आती है। इसके बाद पर क्लास में दबी दबी हंसी गूंजने लगी। Class class silent please, physics की टीचर तेज़ आवाज़ में बोली। जी तो आप आपको प्रिंसिपल मैम अपने ऑफिस में बुला रही हैं, पियून जल्दी से बोलकर वहाँ से निकल गया। ये आज प्रिंसिपल को मेरी याद कैसे आ गई? आरज़ू अपनी जगह पर बैठकर महक से बोली, बातें कम करो और जाओ, इससे पहले वो दोबारा बुला आए, बुलावा आए। इसके बाद रदा ने कहा तो सर हिलाती क्लास से निकलने लगी, पर क्लास के दरवाजे से एक कदम ही बाहर निकली थी कि दोबारा क्लास के कुछ अंदर आकर अपनी टीचर से मुखातिब हुई। मैम, वो प्रिंसिपल <laughs> बुला रही है, मैं जाऊँ? आरज़ू की बात पर रदा और महक ने अपने सर पर ज़ोर से हाथ मारा। जी बड़ी मेहरबानी होगी, टीचर ने दांत पीसते हुए कहा, जिस पर आरज़ू बुरा मुंह बनाए प्रिंसिपल के ऑफिस में आई और अंदर आने की इजाज़त ली। इजाज़त मिलकर वो बोली, मैम आपने बुलाया? हाँ, ये लो अपनी बहन से बात करो। प्रिंसिपल ने इसकी तरफ अपना फ़ोन बढ़ाकर कहा, जिस पर इसने एक नज़र फ़ोन को देखकर इनसे लेकर कान से लगाया। आरज़ू तुम्हारी बैग में मेरी ज़रूरी नोट्स रखे, प्लीज़ वो मेरे कॉलेज से ले आ, कॉलेज ले आओ, मैं नहीं आ सकती, तुम जल्दी से आ जाओ। आरज़ू ने जैसे ही आप ही कहा, roshna की मन्नत भरी आवाज़ उभरी, आप ही मैं स्कूल में हूँ। आरज़ू ने इसको याद करवाया कि शायद भूल गई हो, जानती है और मैंने प्रिंसिपल से इजाज़त ली है, तुम बस आ जाओ, फिर दोबारा स्कूल आ जाना। roshna ने जवाब में कहा, आप ही आपका कॉलेज यहाँ से दूर है, मैं अकेली कैसे आऊँगी? आरज़ू झुंझला के बोली, मेरी प्यारी बहन नहीं हो? और roshna ने प्यार से कहा, आती हूँ। आरज़ू ने कहकर फ़ोन प्रिंसिपल की तरफ बढ़ाई और वहाँ से निकली। दोबारा क्लास में आई, अपनी चादर पहनने लगी। जब महक बोली, कहाँ जा रही हूँ? जहन्नुम में। आरज़ू ने भड़ास निकाली, कोई प्रॉब्लम है? टीचर ने सवाल किया। नो मैम, बस मुझे कुछ टाइम बाहर जाना है, प्रिंसिपल से इजाज़त मिल गई है। आरज़ू ने कहा, बाहर क्या करने जाओगी? इसकी क्लास की एक लड़की अपनी दोस्त के साथ मिलकर हंस के पूछा। सोमिल, बिहेव योरसेल्फ, क्लास में टीचर मौजूद है और आप इतनी बेहुदा बात कर रही हैं, टीचर ने सख्त लहजे में कहा, जिस पर वो गुस्सा दबाने लगी। कल जब तुम गाड़ी में निकल के यहाँ आई थी ना स्कूल, तो स्कूल के गेट के पास जो पापड़ बेचने वाला अंकल होता है ना, कल वो तुम्हारा नंबर मांग रहा था अपने बेटे के लिए, शायद तुम इसको पसंद कर आ गई हो, वही बस देने जा रही हूँ। वो आरज़ू ही क्या जो किसी की बात का जवाब नहीं दे। आरज़ू गहरी मुस्कुराहट चेहरे पे, चेहरे पे सजा के बोल सजा के सोमिल को जला के वो क्लास से निकल गई। सोमिल का चेहरा गुस्से और बेइज्जती के एहसास से सुर्ख हो गया था। वो अपनी सीट से उठकर टीचर से कुछ गुस्से में बोली, मैम इसको तो आपने कुछ कहा नहीं, अगर आप बोलने की हिम्मत रखती है तो सुनने की भी रखें। टीचर ने संजीदगी से जवाब दिया और फिजिक्स के बुक खोल के बैठ गई। सोमिल अपनी मुट्ठियाँ जोर से बंद करके रह गई। इंसान हूँ मैं, अभी इसके साथ एक लड़की बच्ची भी हो बच्ची भी तो हो, पर आप ही को ज़रा तरस ना आया। आरज़ू रिक्शे वाले को पैसे देती कॉलेज के करीब कुछ करीब आकर खुद से बड़बड़ाने लगी। वो खुद से बातें करते आ रही थी जब ज़ोर से इसका किसी से टकराव हुआ। इसके हाथ में पकड़े सारे नोट्स नीचे गिरे गए और सामने वाले का मोबाइल भी। बस इसको दूर से देखते रहोगे या पानी प्यार की कहानी आगे भी बढ़ाओगे? वकास इस आलियादान के कंधे पर अपना बाजू हामिल हामिल करता शरारत से पूछने लगा, जो अपने डिपार्टमेंट के पास अलीज़ा के साथ खड़ी बात कर रही थी और अलियादान दूर से बस इसको देख रहा था। अभी तो बस देखते रहना है, अलियादान ने मुस्कुरा कर कहा। ये लें। वकास ने इसके एक हाथ में एक पर्ची पकड़ाई। ये किसका नंबर है? अलियादान ने जब पर्ची खोल के देखी तो पूछा, तुम्हारी मिस हिजाबन का। वकास ने एक आंख विंक करते जवाब दिया। अलियादान के चेहरे की मुस्कुराहट गहरी हो गई। वकास के मुंह से तुम्हारी मिसेस हिजाबन सुन के तुम्हें कहाँ से मिला और क्यों लाया? किसी से इसकी ज़रूरत नहीं थी। अलियादान अचानक से संजीदा होकर बोला, ज़रूरत थी और मिला नहीं, मैंने तलाश किया, किसी से लिया भी नहीं, सो तुम बेफिक्र रहो। वकास ने इसकी पीठ थपथपा कर इसको रिलैक्स किया। सही, पर मैं इस नंबर का क्या करूँगा? अलियादान ने पूछा। इससे बात करना। और ये वही लड़की तो नहीं जिसको हमने कॉलेज के फर्स्ट डे पर मिस गाइड करने का सोचा था? वकास जवाब देकर फिर किसी ख्याल के आने का पूछने लगा। वही है, अलियादान हंस के बोला। मिली भी तो यही मिली, मतलब उफ। अलियादान मैं क्या कहूँ, वकास कानों को हाथ लगाता बोला, जिस पर अलियादान ने एक मुक्का इसकी बाजू पे मारा। हर किसी को मैं मिलता हूँ टकराने के लिए। ज़ियाद जो जल्दी में जा रहा था, सामने से किसी से टक्कर लगने पर जब इसका मोबाइल नीचे गिरा तो उठाने के लिए झुक के बड़बड़ाने लगा, पर बड़बड़ाने लगा। इसकी बड़बड़ाहट आरज़ू ने सुनी थी, जिसका सर ज़ियाद के सीने पर था और अब इसको अपना सर घूमता महसूस हो रहा था। इसने अपना हाथ माथे पर रखा जब सामने वाली की बड़बड़ाहट पर बिना इसको देखे बोली, इतने तुम सिकंदर जहाँ, इतने तुम जहाँ सिकंदर। एक्सक्यूज़ मी, ज़ियाद मोबाइल उठाता ना समझी से बोला। हाय अल्लाह, मेरा सर तोड़ के रख दिया। आरज़ू ने अभी भी वैसे ही कहा, अब इतना भी नहीं लगा जितना तुम रोना डाल रही हो। ज़ियाद घूर के इसको देखता बोला, जो स्कूल यूनिफॉर्म में इसको बच्ची लगी। तो आप क्या चाहते थे कि मेरा सर फटता, खून निकलता? आरज़ू अब अपने हाथ कमर पर टिकाए ज़ियाद की तरफ देख के बोली, मैं ऐसा क्यों चाहूँगा? ज़ियाद सामने खड़ी लड़की देख देखी हुई सी लगी, पर इसे कहाँ देखा इसको याद ना आया। इसके चेहरे से निगाह फेरते पूछने लगा, खैर ये बात भी है, आप बस मेरे नोट्स जो आपकी वजह से गिरे हैं वो उठा के दें। आरज़ू इसकी बात पे शान बेनियाजी से हुक्म देती बोली। इसका अंदाज देखकर ज़ियाद गश गश खार उठा। मेरी वजह से गिरते तो ज़रूर उठा के देता, पर गलती तुम्हारी है, अपनी है, इसलिए खुद ही उठाओ। ज़ियाद सर झटकता बोला, आप बहुत हैंडसम हैं, अब इस खुशी में उठा के दे। आरज़ू कुछ पल खामोश रही, फिर इसका चेहरा देखकर मासूम शक्ल बना के बोली, जिस पर ज़ियाद इसकी मासूमियत पर यकीन करते नोट्स उठाने के लिए झुक गया और सारे बिखरे कागजी गिरे हुए फाइल में रखने लगा। ऐसा वो क्यों कर रहा था, वजह वो खुद नहीं जानता था। क्या तुम स्कूल का रास्ता भूल गई हो? ज़ियाद फाइल को पिन ज़ोर से बंद करता इससे पूछने लगा। मैं क्या आपको इतनी बच्ची लग रही हूँ जो रास्ता भूल जाऊंगी? सच कहते हैं खूबसूरत लोग अक्ल से पैदल होते हैं। आरज़ू इसकी बात पर अफसोस से बोली, ये तो बात मैं तुम्हें भी कह सकता हूँ। ज़ियाद उठकर इसकी तरफ फाइल बढ़ाकर बोला, जिस पर आरज़ू सोच में पड़ गई। वो तारीफ समझ के खुश हो या अकल से पैदल होने पर इस पर गुस्सा करें। दे मुझे, आरज़ू ने अपनी फ़ाइल पकड़ के कहा, क्योंकि ज़ियाद ने अपना हाथ हटाया नहीं था। आरज़ू ने कहते इसकी आंखों को देखा तो इसके दिमाग में कुछ क्लिक हुआ तो वो पुरजोश आवाज़ में पूछने लगी, क्या आपका नाम ज़ियाद है? इसके सवाल पर बाहर जाते ज़ियाद के कदम रुके थे, पर वो सर्द महरी से बोला, तुमसे मतलब मतलब आप ज़ियाद है ना? मैंने आपकी बहुत बुराई सुनी है। आरज़ू कॉलेज के गेट पर खड़े गार्ड को नोट्स roshna तक पहुंचाने का कहती खुद भागकर ज़ियाद से चलते हुए बताने लगी, उमूमन मैंने आपकी बहुत तारीफ़ सुनी है, ये जुमला होता है। ज़ियाद रुक कर इसकी तरफ इसकी तरफ चेहरा करके बोला, पर मैंने जो सुना वही कहूँगी। आरज़ू ने कंधे उचका कर जवाब दिया। कहाँ से सुनी मेरी बुराई? ज़ियाद दांत पीस के पूछने लगा। मेरी बहन से, roshna नाम है इसका। आपका इसका आपको याद होगा, एक दफ़ा आपने इसके असाइनमेंट पर जूस गिराया था। आरज़ू ने याद करवाने की खातिर सारा वाक़या कह सुना डाला। ओह, तो तुम इसकी बहन हो। ज़ियाद कुछ पल याद आया, याद तो ना आया, पर जैसे ही एक चेहरा आंखों के सामने लहराया तो वो आरज़ू को देख के बोला, हाँ बिल्कुल। आरज़ू इतरा कर बोली, अच्छी बात है, अगर अब आपकी इजाज़त हो तो मैं जाऊँ। ज़ियाद ने बड़ी मस्कीन शक्ल बना के पूछने लगा, जैसे वो ना कहेगी तो वो हिलेगा ही नहीं अपनी जगह से। हाँ जाइए, आरज़ू मुस्कुरा कर बोली। ज़ियाद गहरी नज़रों से इसका मुस्कुराना देखता फिर साइड से गुजर गया। बदतमीज़ नहीं तो। आरज़ू ज़ियाद की पुश्त देखती खुद से बोली, कौन सा काम था जो यहाँ जो यहाँ आ गई? ज़ियाद कॉलेज के बाहर आकर सामने गाड़ी से उतरकर मैनेजर से बोला, जिसने फ़ोन पर कहा था कि अर्जेंट काम है। सर वो इस फाइल में आपके साइन चाहिए थे, इसलिए यहाँ आना पड़ा। मैनेजर ज़ियाद को गुस्से में देखता जल्दी से वजाहत देते बोला, दो फाइल। ज़ियाद ने इसके हाथ से फाइल ली और एक नज़र डालकर साइन कर दी।
सोनिया खानज़ादा का बिज़नेस अब ज़ियाद के संभालता था। उन्होंने अपनी सारी जायदाद ज़ियाद की पैदाइश पर इसके नाम कर दी थी, जिसका पता किसी को न था। ज़ियाद को भी ये बात अपनी दादी के मरने के बाद पता चली थी। तब से वो इसरार साहब का एक रुपया भी इस्तेमाल नहीं करता था। अब जाओ, कुछ अरसे बाद मैंने कंपनी ज्वाइन करनी है, पर अभी मैं मुझे कुछ ज़रूरी काम है। ज़ियाद ने इसको फ़ाइल पकड़ाते कहा और दोबारा कॉलेज जाने लगा। जब इसकी नज़र आरज़ू पर पड़ी जो टैक्सी पर बैठ रही थी, ज़ियाद इसको देखता इसी रास्ते चल दिया। ज़ियाद, एक बात पता चली है तुम्हें? वो सब आज हुमायूं के घर थे, क्योंकि वो अकेला रहता था, इसलिए कभी कभार वो इसके घर में आते थे। आज भी ऐसा ही कुछ था। जब अहमद शरारती नज़रों से अलियादान को देखता ज़ियाद से पूछने लगा, नहीं, कौन सी बात? ज़ियाद हुमायूं से काफ़ी का, कॉफ़ी का मग लेता ला इल्मी का इजहार किया, जबकि अलियादान को अपने आसपास ख़तरे की घंटी महसूस हुई। वकास अहमद की शरारत जानकर इसका साथ देने लगा। अलियादान, तुमने ज़ियाद को नहीं बताया? ये बात तो बहुत पुरानी बात है। नहीं, वकास अपनी पूरी आंखें फाड़ कर हैरत से अलियादान से पूछने लगा। अलियादान को अपनी जान महसूस जाती महसूस हुई जब ज़ियाद की सवालिया नज़र खुद पर दिखी। मुझे भी नहीं पता क्या बात है, हुमायूं एक्स हुमायूं एक सेंटर सोफे पर बैठा पूछने लगा। नहीं खास है, नहीं खास भी नहीं है, तुम लोग तो जानते हो ना, इन दोनों का बहाना चाहिए होता है ड्रामा करने का। अलियादान मसनूई मुस्कुराहट से ज़ियाद को और हुमायूं से बोला, जबकि इस बीच इन दोनों की घूरी से नवाजना नहीं भूला था। फिर भी क्या बात है? ज़ियाद कॉफ़ी कॉफ़ी पीता साथ में सवाल करने लगा। वो दरअसल बात ये है, अलियादान जो है अपने बाप के साथ बिजनेस जाएगा जब एग्ज़ाम के बाद छुट्टियां होगी। इससे पहले अलियादान अपना भांडा खुद ही फोड़ता। अहमद इसकी बात काट के बोला, जिस पर अलियादान ने शुक्र का साथ लिया, पर इनसे बदले लेने का अहद खुद से कर लिया था। अच्छी बात है, ज़ियाद संजीदगी से बोला। ऑल द बेस्ट अलियादान, आखिर को एक महीने बाद तुम्हारी हर एक हरकत पर कड़ी नज़र होगी तुम्हारे बाप की, हुमायूं ने हंस के अलियादान से बोला, जबकि वकास और अहमद अपने हाथ पर हाथ मारते कह कहाँ लगा रहे थे अलियादान की शक्ल देखकर, जिस पर अलियादान बस जब्त करता रह गया। ये तुम दोनों को इतनी हंसी क्यों आ रही है? ज़ियाद जो पाँच मिनट से इनको हंसता देख रहा था, आखिर को पूछ ही नहीं है। नहीं बस ऐसे ही, वो दोनों गड़बड़ा के सीधे होकर बोले। Roshna सुबह उठकर फजर की नमाज़ अदा करने के बाद अपना मोबाइल लिया तो इस पर अननोन नंबर देखकर कुछ मिनट पहले का मैसेज था। पहले सोचा अननोन है, डिलीट कर दे, फिर सोचा पढ़ने में क्या है। वो इनबॉक्स में आकर मैसेज देखने लगी। जैसे फूलों में से एक फूल को गुलाब कहते हैं, वैसे ही एक हसीन सुबह की उम्मीद है, हम आपको आदाब कहते हैं। सुबह बखैर। रोशना उलझ के बार बार एक मैसेज पढ़ने लगी, फिर मोबाइल बेड पर उछालती कॉलेज की तैयारी करने लगी। ये तुम क्या कर रही हो? रोशना आधे घंटे बाद जब आरजू के कमरे में आई तो हैरत से पूछने लगी, जो स्कूल यूनिफॉर्म में बिल्कुल तैयार थी, बैग भी बेड पर रखा था, पर दुपट्टा अलमारी पर लटका रहा लटक रहा था और वो खुद अपने बाजू में कुछ लिखने में मसरूफ़ थी। वो आप ही आज फिज़िक्स का टेस्ट है। आरजू बिना देखे जवाब देने लगी। तो रोशना को समझ ना आया। तो क्या आप ही फिज़िक्स का टेस्ट है आज और मुझे कुछ फिज़िक्स के प्रॉब्लम और फार्मूला याद, ज़्यादा याद नहीं हो रहे, इसलिए मैं सब प्रॉब्लम के फार्मूलेज अपनी दोनों आर्म्स पर लिख रही हूँ। आरजू ने अपनी अक्लमंदी का सबूत दिया, जबकि रोशना का मुंह पूरा का पूरा खुल गया आरजू का जवाब सुनकर और इसको हैरत से देखने लगी, जो अपनी कार्रवाई से मुतमईन स्लीव बटन बंद कर रही थी। तुम चीटिंग करोगी? रोशना ने काफ़ी टाइम बाद पूछा। नहीं, तौबा तौबा, कैसी बातें कर रही है? आरजू बैग कंधों पर डाले अब चादर पहन रही थी, जब रोशना की बात कानों पर हाथ लगा के बोली, तो लिखा क्यों नहीं? क्यों है? पसंद है? ओहो, तो लिखा क्यों है? पसंद है क्या इसके फॉर्मूले? रोशना ने तंज से पूछा। वो तो बस ये फार्मूलाज है, बाकी तो सब मुझे याद है। अगर मैं ये देख लूँगी तो कौन सा बड़ी बात है, इतना सब तो हर कोई करता है। आरजू ने आराम से अपना लॉजिक बताया। मुझसे कहा होता मैं ठीक से तैयारी करवा लेती। रोशना ने तासिफ से कहा, अच्छे से तैयारी की है मैंने, और आप घर के कामों में अपनी पढ़ाई में बिजी होती है, इसलिए मैंने नहीं कहा, पर आशिर ने मदद की थी, ये मशवरा भी इसी ने दिया था। आरजू ने एक और बम फोड़ा। आशिर ने? रोशना और बेयकीनी हो गई। हाँ ना, मैंने तो फाइल ही हो हो मैं तो कायल ही हो गई आशिर की अक्लमंदी पर। आरजू ने मज़े से बताया। मैं मानूँ ही ना, आशिर खुद इतनी मेहनत करता है और तुम्हें चीटिंग का मशवरा देगा? बिल्कुल नहीं। रोशना ने आरजू की तरफ देख के कहा। ना माने पर आरजू कभी झूठ नहीं बोलती। आरजू मुंह बना के बोली, अब मैंने तुम्हें झूठा भी नहीं कहा। रोशना इसको घूर के बोली, छोड़िए ये बताइए आप चलेगी? मैं तो निकल रही हूँ, आज टेस्ट जल्दी है होगा। आरजू ने पूछा। मैं तो आज आशिर के साथ बाइक पर आऊँगी, इसका और मेरा कॉलेज एक रास्ते पर है तो सोचा आज इसके साथ जाऊँ। रोशना ने बताया। ओके खुदा हाफिज़। आरजू उसके गाल पर किस करती कमरे से निकल गई। पागल, रोशना अपने गाल पर हाथ रखती हंस के बोली और नुसरत बेगम की तरफ पहले जाने का सोचा, इसलिए अपनी किताबें उठाई और वहाँ से और वहाँ गई। अस्सलाम वालेकुम खाला। रोशना ने पहुँच कर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? नुसरत बेगम इसको गले लगाते हाल हवाल पूछने लगी। मैं ठीक हूँ, आशिर के साथ आज कॉलेज जाना था, वो निकल तो नहीं गया ना? रोशना ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। नहीं, अपने कमरे में ही है, अब जाएगा शायद। नुसरत बेगम ने जवाब दिया।
अच्छा तो मैं इसको अब बताऊँ? Roshna इनसे कहती है aashir के कमरे की तरफ बढ़ी। एक तो तुम और aarzo स्कूल यूनिफॉर्म में भी बहुत प्यारे लगते हो। Roshna aashir के कमरे में दाखिल होते aashir को देखते बोली, जो वाइट शर्ट और ब्लू पैंट कॉलेज यूनिफॉर्म में था और अब मिरर के सामने अपने बाल सेट कर रहा था। अरे आप ही, आप आइए। aashir Roshna की आवाज़ सुनते पीछे मुड़कर उसको अंदर आने का कहने लगा। हाँ मुझे आज तुम कॉलेज छोड़ना, हमेशा aarzo को बाइक की सैर करवाते हो। Roshna बेड पर बैठती मुस्कुरा कर बोली, ज़रूर आप ही, क्यों नहीं। aashir इसकी बात पर हंस दिया। aarzo बता रही थी तुमने इसको कोई मशवरा दिया था? Roshna इसके चेहरे के तासुरात देखते बोली, aarzo पूरी दुनिया का मशवरा देने की सलाहियत रखती है, बकौल इसके कि वो अक्लमंद है। इसके अलावा कोई नहीं। आपको लगता है वो मुझसे मशवरा लेगी या अगर मैं दूँ तो वो अमल करेगी? aashir रैक से अपने शूज़ निकालता सर नफ़ी में हिला के बताने लगा। वो तो बता रही थी कि तुमने इसको कहा था कि अपने बाजू पर फिज़िक्स के फॉर्मूले प्रॉब्लम के फॉर्मूले लिखें, पर इस पर देखकर वो टेस्ट दे। Roshna उसको जांचने वाले अंदाज में बोली। aashir इसकी बात पहले हैरान हुआ, फिर जब कल का वाक़या याद आया तो उसने अपने सर पर हाथ मारा। वो आप ही मैंने मशवरा नहीं दिया था, इसने इतना तंग किया कल कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा था इसको मैं तो मैंने तंग आकर कह दिया था। aashir कहकर कल के बारे में सोचने लगा जब वो अपने दोस्तों के साथ बाहर था। क्या है, क्यों कॉल की है? aarzo खालू ने तुम्हें मोबाइल लेकर देकर मेरे जान आज़ाब कर दी है। aashir जो अपने दोस्तों के साथ कंबाइन स्टडी कर रहा था, aarzo के बार बार कॉल करने पर इनसे अलग होता एक साइड पर कॉल उठाता कौफत से बोला, आराम से आराम से, इतना चिढ़ क्यों रहे हो? aarzo अपने हाथ होठों के पास रखती aashir का गुस्सा ठंडा करने की कोशिश करने लगी। मेरी क्यों याद सताई तुम्हें वो बताओ। aashir गहरी सांस लेता पूछने लगा। कल ना मेरा टेस्ट है, वो भी फिज वो भी फिज़िक्स का। aarzo ने परेशानी से बताया। तो इसकी तैयारी करो ना, मुझे क्यों कॉल की? आदतन दांत पीस कर बोला aashir। तुम मदद करो ना, मुझे मुश्किल हो रही है। आप ही को कह नहीं सकती, इसके अपने ही बहुत सारे काम होते हैं। aarzo मस्कीन लहजे में बोली। शाम को आकर समझाऊंगा जो कहूँगी। aashir कुछ नरमी से बोला। शाम को नहीं अभी। aarzo ने अपनी बात पर जोर देकर कहा। अभी मैं पढ़ रहा हूँ और अब मैं घर में नहीं हूँ। aashir एक अपना हाथ बालों में डालकर बोला। इसका दिल कर रहा था अपने बाल नोच ले। घर नहीं हो, पता है कंबाइन स्टडी कर रहे हो, पर बस तुम आधे घंटा मुझे दो अपना, और घर आने की भी क्या ज़रूरत है, तुम पर फ़ोन पर ही समझा दो। घर आने की भी क्या ज़रूरत, तुम फ़ोन पर ही समझा दो। aarzo ने अपने लहजे को और मिस्किन बनाया। aarzo अभी मुमकिन नहीं, मैं ठीक से नहीं बता पाऊँगा, बात को समझो, और मैं घर भी नहीं आ सकता, शाम तक का सब्र करो। aashir यहाँ वहाँ चक्कर लगाता बोल रहा था।
तो तुम नहीं समझा रहे, सही है, अगर मेरा भाई होता। ओ प्लीज़ आरज़ू, अब ये तकरीर शुरू मत कर देना। आशिर ने इसकी बात बीच में ही टोक दी। तो तुम समझा रहे हो? आरज़ू दबान दांतों तले दबा के पूछने लगी। हाँ मेरा और काम ही क्या है तुम्हारे हुक्म की पैरवी करने के अलावा, इसलिए भाई नहीं तुम्हारा अल्लाह को पता ना था तुम इसको पागल कर दोगी। आशिर ने आरज़ू की बात पर कहा। अब ऐसा भी नहीं है हाँ, पर अल्लाह ने तुम्हें बहन नहीं दी, अल्लाह जानता था ना तुमने इसकी कदर नहीं करनी। आरज़ू ने हिसाब बेबाक किया। अब बताओ क्या समझाना है तुम फिज़िक्स में? आशिर ने बात बदलने में आफियत जानी। तुम्हें फिर भी इसको ये नहीं कहना चाहना कहना चाहिए था, अब वो हर बार ऐसा ही करेगी। Roshna इसकी सारी बात सुन के बोली, जिस पर आशिर ने शर्मिंदगी से सर झुका दिया। अच्छा अब शर्मिंदा ना हो, तैयार हो तो चले। Roshna उठ के बोली, जी मैं तैयार हूँ, आइए। आशिर ने कहा। फिर वो दोनों साथ निकल गए। ज़ियाद कॉलेज के लिए तैयार होकर जा रहा था, बाकी सब नाश्ता कर रहे थे। जब माही बेगम जो डाइनिंग टेबल पर जूस जूस रख रही थी, इसको बगैर नाश्ता किए ज़्यादा देख आवाज़ देखकर रुका। ज़ियाद नाश्ता करो। रास्ते में कर लूँगा चची, अभी नहीं। ज़ियाद ने सहूलत से इनकार किया, जबकि चारों बच्चों के साथ साथ इसरार साहब और अबरार साहब भी इसको देख रहे थे, जो रेड शर्ट के साथ ब्लू पैंट में था। बाल बेतरतीबी से माथे पर बिखरे हुए थे। यहाँ आओ। अब की वो कुछ बरहम हुई तो वो नाचार ज़ियाद को आना पड़ा, जिससे समाया बेगम ने गहरी सांस ली। बाइक का क्या किया तुमने? ज़ियाद ने अभी ब्रेड ही खाया था जब इसरार साहब ने संजीदा आवाज़ इसके कानों में पड़ी। पराठा खाते अशरफ का निवाला गले में अटक गया था, जबकि ज़ारून, ayeni, kashmala तैयार हो गई इनकी बहस सुनने के लिए। अबरार साहब ला ताल्लुक से अपने नाश्ते में लगे रहे। समाया बेगम ने कौफत से सर झटका। कुछ करना था क्या? ज़ियाद ने उल्टा इनसे सवाल किया। सात साल से जहां मैंने इसको खड़ा किया था वहीं थी, पर अब वो नहीं है। कहाँ है वो? पूछ रहा हूँ, अगर अपने बाप को बताओगे तो तुम्हारी शान में कमी नहीं आ जाएगी। इसरार साहब खुद पर कंट्रोल करने के बावजूद गुस्से से पूछने लगे। माही बेगम ने इस वक्त को कोसा जब ज़ियाद को आवाज़ दी, जो सुकून से जा रहा था। इनको शर्मिंदगी होने लगी। ज़ियाद का सुर्ख चेहरा देखकर ज़ियाद ने एक नज़र अशरफ को देखा, जिसका चेहरा डर के मारे फ़ख्त हो गया था। आपने जहाँ रखी थी अब वो नहीं है, तो मुझे क्या पता आपने इसको मेरे नाम रजिस्टर करवाई, पर आप ये जानते हैं कि वो मैंने कभी इस्तेमाल नहीं की और ना ही मैं इसको गलती से भी टच किया था। पर आप मुझसे सवाल क्यों कर रहे हैं? ज़ियाद ने खाने के टेबल पर अपना हाथ ज़ोर से मार के सवाल किया, जिससे सबने ज़ियाद को गुस्से से भरा चेहरा देखा। आराम से बात करना सीखो ज़ियाद, हर वक्त गुस्सा नहीं किया करो, तुम बड़े हो, अगर तुम ऐसा करोगे तो ये क्या सीखेंगे? अबरार साहब ने नरमी से ज़ारून, kashmala और अशरफ ayeni की तरफ इशारा करके कहा। तो आप अपने भाई को सब बात समझाइए ना, इनके सामने बात ना किया करें कोई मुझसे।
इनकी शुरू हो जाती है मुझे देखकर। ज़ियाद अपनी जगह से उठ के बोला, मैं तो तंग हूँ इससे रोज़ रोज़ की चिक चिक से। समाया बेगम मुंह के जाविये बिगाड़ के बोली, और मैं आपसे तंग हूँ, आपसे नहीं पूरे बीस सालों से। ज़ियाद सर्द लहजे में कहता वहाँ से निकल गया। शादी करवा दे ज़ियाद की, क्या पता ठीक हो जाए। अबरार साहब ने सर माथे के सर थामे बैठे इसरार साहब के कंधे पर हाथ रख के कहा, कौन करेगा ये लड़की, कौन देगा लड़की? ज़ियाद से जो बस इतना गुस्सा जानता है, जो हर वक्त एक तंज करना अपनी अव्वलीन फ़र्ज़ समझता है, आपको लगता है वो कर गुजार लेगी? इसरार साहब ने हकीकत इनके सामने की। भाई कोई तो होगी लड़की, शादी और गुजारा कर लेगी। आप ये सोचे कि भाई मानते हैं या नहीं। ज़ारून अपने हाथ नैपकिन से साफ करते बोला, ना ना भी माने नूर जहाँ इसको मना लेगी, इसकी हर बात मानता जो है। पहले इसका दिमाग ख़राब था जो वहाँ से आया है तो अपना गुस्सा दिखा रहा है। समाया बेगम उकताहट से कह के वहाँ से निकल गई। वैसे भाभी ने पहली वाली बात सही कि ज़्यादा बहुत मानता है नूर जहाँ की। इब्रार साहब समाया बेगम के जाने के बाद बोले, वो सोनी की वफ़ात के बाद कराची ही नहीं आई है, तुम्हें लगता है वो अबरार और हमारे कहने पर ज़ियाद को शादी के लिए रजामंद करेगी? इसरार साहब थकन ज़रदा लहजे में बोले, बात करने में क्या जाता है। इब्रार साहब ने अपनी बात कायम रहे, वैसे मानते तो वो चच्ची जान की भी हैं। ऐनी अपने कान में पहने इयररिंग्स को उंगली से गोल घुमाती बोली, मैं बात करके देखूंगा, मैं बात करते देखूंगी। सब नज़रें खुद ब खुद महसूस करते, सब नज़रें खुद पे महसूस करते माही बेगम कह के निकल गई। इनके जवाब पर इसरार साहब ने सुकून भरा सांस लिया। Roshna अपने डिपार्टमेंट में आकर सीधे अपनी जगह पर बैग रखा तो अपनी सीट पर एक चिट चिपकी देखी। इसने एक चोर नज़र क्लास में डाली जो गपशप में मसरूफ़ थे और कुछ पढ़ने में। Roshna अपनी जगह बैठती इस चिट को सीट से निकालकर अपनी मुट्ठी में कैद किया। किसी का खुद पर ध्यान ना पाकर उसने वो चिट खोली जो छोटी सी थी, गुलाबी रंग की। दिल दे के दिल हाथ तेरे अपने हाथ, दिल के दिल, ओहो, दिल के दिल हाथ तेरे अपने हाथ, हाथ पे हाथ धर धरे बैठे हैं। उम्मा <laughs> धड़े बैठे ऐसा लिखा है, धरे बैठे होना चाहिए था। Roshna अपने दिल की धड़कन कानों में गूंजती महसूस उसने हुई। इसने बेसाख्ता थूक निगल कर सुबह तो वो नज़रअंदाज कर बैठी थी, पर अब इसको डर महसूस हुआ। इसने जल्दी से वो कागज़ का टुकड़ा मरोड़ा और उठ के डस्टबिन में फेंक दिया और वापस अपनी जगह पर बैठ गई। इसकी टांगें कांप रही थी। ऐसा इसके साथ पहले कभी नहीं हुआ था। क्या हुआ, परेशान लग रही हूँ? वो ऐसे मैसेज और चिट का सोच रही थी जब बराबर वाली सीट पर अलीज़ा आकर बैठी और इसे देखकर सवाल करने लगी। नहीं मैं ठीक हूँ, Roshna खुद को कंपोज करते बोली। अच्छा लग तो नहीं रही, माथे पे पसीना है, फरवरी का महीना भी नहीं। अलीज़ा हंस के बोली। इसकी बात पर Roshna अपने माथे पर हाथ रखकर अच्छा तो नहीं, माथे पर पसीना है, फरवरी का महीना भी है। अलीज़ा हंस के बोली। इसकी बात पर roshna ने अपने माथे पर हाथ रखा, जहाँ नन्ही नन्ही बूंदें इसको अपने हाथों पे महसूस हुई। Ziyaad are you okay? Alyadaan परेशानी से इसका सुर्ख चेहरा देखकर पूछने लगा। Yes I am okay, Ziyaad गहरे सांस भरते बोला। तुम्हें अंदाज़ा है जिस रफ्तार से तुम गाड़ी चला के यहाँ आए हो, अगर एक भी गाड़ी किसी के तुम्हारे सामने आती ना तो तुम इस वक्त ज़िंदा ना होते। हुमायूं ने गुस्से से इसकी तरफ देखकर कहा, जो खामोश बैठा था। क्या हो रहा है ज़ियाद बाबू, कुछ गुस्से में है? सब खामोश थे जब ग्राउंड में ज़वारियार और इसके दोस्त इन सबको देखकर यहाँ आकर बोलने लगे, अगर भी तुम चाहते हो कि तुम्हारा चेहरे का नक्शा नक्शा ना बिगड़े तो दफ़ा हो जाओ। Ahmad घूर कर ज़वारियार से कहा, जो शैतानी मुस्कुराहट से ज़ियाद को देख रहा था। क्यों, हमारे पास में कौन सा चूड़िया है जो तुम लोगों को हम बख्श देंगे? माहिर तीज तेज़ आवाज़ में बोला। इसकी बात पर ज़ियाद ने अपना सर उठा के इनकी जानिब देखा और कतार में एक साथ थे। मेरा दिल चाह रहा है मैं अपना गुस्सा तुम लोगों पर उतारूं। ज़ियाद खड़ा होता इनके रूबरू आके बोला, इतना गुरूर अच्छा नहीं होता मिस्टर ज़ियाद। शान इसके कंधे पर हाथ रखते बोला। ज़ियाद ने इसका हाथ पकड़कर झटका देकर इसकी पीठ अपने करीब करके इसका बाजू मरोड़ डाला। ये सब इतनी अचानक हुआ था कि वो सब समझ ही नहीं पाए। हाथ जंगली, छोड़ो मेरा हाथ, शान दर्द से तड़प के बोला और ज़वारियार ने जल्दी से आगे बढ़कर शान को इसकी फौलादी गिरफ्त से निकाला। जब वो चारों alyadaan, Ahmad, हुमायूं, वकास तमाशाई का रोल अदा कर रहे थे। दिमाग सेट है तुम्हारा? ज़वारियार इसके मुकाबिल खड़ा होता चीख के बोला, जबकि ज़ियाद खामोश सा था। वो बिना कुछ कहे वापस मुड़ने लगा जब ज़वारियार ने इसकी शर्ट के कॉलर को पकड़ा। इसकी हर पर, हरकत पर ज़ियाद ने अपनी टांग इसकी टांग में उलझा कर नीचे गिरा दिया। ज़ियाद जाने के लिए मुड़ा तो ज़वारियार ने वैसे ही नीचे करे अपनी टांग ज़ियाद के पैर के सामने की, जिस पर ज़ियाद इसकी टांग के ऊपर अपना पैर रख दिया। ज़वारियार की चीख बेसाख्ता थी। माहिर ने अपने बैग से एक चाकू नुमा शय निकाली और ज़ियाद की पीठ की तरफ उछाली, जो ज़ियाद को ज़ोर से लगी थी और ऐसी चीज़ रखते ही ज़ियाद की वजह से थे और हाँ ऐसी ही चीज़ ज़ियाद की वजह से रखते थे ताकि मौका मिलने पर वार कर सके और आज मौका भी मिला था और वार भी ज़ाया नहीं हुआ था और चारों आराम से खड़े थे। जल्दी से ज़ियाद की तरफ बढ़े। ज़ियाद तुम ठीक हो? वकास के सवाल पर ज़ियाद ने घूर के इसको देखा और इनसे कुछ दूर होता अपना हाथ पीठ की तरफ ले जाने लगा। इसको ऐसे करने पर सबकी नज़रें इसके इस पर इस जगह पर पड़ी जहाँ चाकू अभी भी ज़ियाद की पीठ पर लगा हुआ था। हुमायूं जल्दी से अपना हाथ इस चाकू पर रख के आराम से निकाला, जिस पर ज़ियाद ने अपने लब भींच लिए, पर alyadaan और Ahmad तो बिना कुछ कहे शान को मारने भागे थे, जिस पर शान और असफंद भी रोकने के चक्कर में अजीब बॉक्सिंग करने का माहौल बना गया था। जहां सब अपने डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में क्लासेस अटेंड कर रहे थे, वहां ये सब लड़के लड़ने में बिजी थे। तुम पानी पियो। वकास ने पानी की बोतल इसको देनी चाहिए, जिसको इसने झड़क दिया। ज़ियाद को अपनी पीठ जलती महसूस हो रही थी। वो जब्त किए खड़ा रहा। जब्त कब टूटा जब ज़वार ज़वारियार उठ के तंजिया बोला, ये जो तुम गुरूर लेकर घूमते हो ना, जचता नहीं, क्योंकि तुम एक भागी हुई औरत के बेटे हो। इसकी बात पर ज़ियाद अपना दर्द भुलाए इसको मारने के लिए बढ़ा तो जानता क्या है मेरी माँ के बारे में जो बकवास कर रहा है। ज़ियाद इसको गले से पकड़कर दर्ब मुक्के पे मुक्के मार के बोला। हुमायूं उसको रोकने के लिए बढ़ा जब वकास ने इसको रोक दिया। छोड़ छोड़ मुझे। ज़वारिया इसका हाथ अपने गले से हटाने की कोशिश करता हाँफ के बोला। इसका सांस रुक रहा था, पर ज़ियाद पर तो जैसे कोई जुनून सवार हो गया था। वो बिना रुके इसको मारे जा रहा था। ज़वारिया निढाल होता नीचे बैठ गया, जब ज़ियाद भी बिना रुके इसके पेट पर लातों की बरसात करने लगा। वकास फ़ौरन से आगे बढ़ा। तब alyadaan और Ahmad भी शान असफंद को छोड़े इसकी तरफ आए, जबकि माहिर फ़ौरन से एडमिन के ऑफिस चला गया। ज़ियाद छोड़ी से alyadaan इसको पीछे से करता बोला, मैं जान से मार दूंगा इसने, ये जो कौन है जो मेरी माँ के बारे में बकवास कर रहा है। ज़ियाद alyadaan को हटाए अपनी भारी पैर ज़वारियार के मुंह पे मारकर वहशत भरे अंदाज में चिल्लाने लगा, जबकि ज़वारियार खून की उल्टी करता बेहोश हो गया। छोड़ इसे, आप चले ऑफिस में। दो तीन प्रोफेसर और गार्ड्स वहां आकर इनको बोलने लगे, ज़वारियार को हॉस्पिटल ले जाओ। प्रोफेसर मनहास संजीदगी से बोले, जिस पर गार्ड ने फ़ौरन से तकमील की और एक आदमी के साथ ज़वारियार को लिए कर चले गए, जबकि वो सब आज फिर एडमिन के ऑफिस में थे। मैं क्या कहूँ तुम सबको, एडमिन वकार इन सबको देखकर बोले, सर अभी आप कुछ ना बोले, ज़ियाद को मरहम पट्टी की ज़रूरत है, इसकी पीठ पर गहरा ज़ख्म है। वकास इनकी बात पर फ़ौरन बोला। इसकी बात पर उन्होंने पहले से घूरा, फिर ज़ियाद को देखा जिसके बाल पूरे बिखरे हुए थे, शर्ट की ऊपरी बटन टूटे थे और चेहरे का रंग पहनी हुई शर्ट से ज़्यादा लाल हो रहा था। इस दफ़ा तुम लोगों ने हद कर दी और तुम सबको हफ्ता भर के लिए नहीं पूरे साल के लिए खारिज किया जाता है। आप सबके वालिदैन को हम फ़ोन कर देंगे, पर मज़ीद हम तुम लोगों की वजह से अपने कॉलेज का निज़ाम ख़राब नहीं करेंगे। तुम लोगों का ये आखिरी साल था इस कॉलेज पर, तुम सब ने क्या किया? एडमिन वकार सख्त लहजे में इनको अपना फ़ैसला सुनाने लगे। आप मुझे निकाल दे पर मेरे दोस्तों को नहीं। ज़ियाद सर्दपन से बोला, अब फैसला हो चुका है बच्चे, नहीं हो तुम सब। एडमिन वकार तासिफ से इसको देखकर बोले, मेरा बेटा कैसा है अब?
उमर इमरान फारूक परेशानी से डॉक्टर से पूछने लगे। इनको ऐसे ही इतला मिली थी, वो फ़ौरन से यहाँ आए थे ज़वारियार को दिखने। इनको बहुत बुरे तरीके से मारा पीटा गया है, अभी इन आईसीयू में है, शिफ्ट किया गया है, अल्लाह बेहतर करेगा, डॉक्टर ने प्रोफेशनल अंदाज में बोले, जो इनको लेकर आए थे। अब वो कहाँ है? इमरान साहब इनकी बात सुनकर बोले, वो तो शायद कॉलेज के प्रोफेसर और एक गार्ड था, जिनको कोई आए हुए आधा घंटा हो गया था, डॉक्टर ने सोच के बताया। डॉक्टर की बात सुनकर वो अब इसकी कैबिन से निकलकर बाहर आए थे, जहां अब माहिर, शान और असफंद भी खड़े थे। तुम सबको भी अब इलाज की ज़रूरत है, इमरान साहब इनके सूझे मुंह देखकर बोले। अंकल वो अभी मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, माहिर कुछ बोलने वाला था जब उन्होंने टोक दिया। आप किसी मेल नर्स को कहें वो मेरी पट्टी करें। ज़ियाद को वो लोग कॉलेज के करीब क्लिनिक पर लाए थे। जब रूम में फीमेल नर्स इनकी पट्टी का सामान लाई तो ज़ियाद इससे कहा, जिस पर सब एक नज़र डालते सर हिलाती वहाँ से निकल गई। करने देते इसको भी, भी मरहम पट्टी, शर्माने की क्या बात थी। वकास जो माहौल में छाई संजीदगी ख़त्म करने की गर्ज से शौक लहजे में बोला, क्यों करने देता ख्वामखा। ज़ियाद की घूरी पीठ पर वो देखती जो आज तक हमने नहीं देखी। क्यों करने देता ख्वामखा। ज़ियाद की गोरी ओ, गोरी पीठ वो देखती जो आज तक हमने नहीं देखी। अहमद भी वकास का साथ देता मसनूई कहकहा लगा कर बोला, Can you please shut up? Ziyad सुर्ख आंखों से इनकी तरफ देखकर बोला, जिससे वो खामोश हो गए। आप लोग बाहर जाइए, हमें इनकी पट्टी करनी है। डॉक्टर के साथ नर्स आकर इन चारों को देखकर बोला, पट्टी ही तो करनी है, कौन सा ऑपरेशन करना है जो हम जाए। वकास डॉक्टर की बात पर मुंह बनाए बोला, जिस पर alyadaan घसीट कर इसको बाहर की तरफ ले जाने लगा। अहमद और हुमायूं भी इसके साथ पीछे निकल गए। ज़ख्म काफ़ी गहरा है, पानी से एहतियात कीजिएगा, डॉक्टर ने इसकी पीठ पर ज़ख्म देख कर कहा, जहाँ नर्स इसकी भी सफाई कर रहा था और वो वाइट शर्ट था। हम्म, ज़ियाद ने हम कहने पर इत्तेफाक किया। ज़ियाद घर पर है? इसरार साहब ऑफिस से घर आकर मुलाजिम से पूछने लगे। जी साहब, वो अपने दोस्तों के साथ आए थे, वो अपने कमरे में, इनके दोस्त जा चुके हैं, शब्बीर ने जवाब दिया। सही, मैं इसके कमरे में जा रहा हूँ, कोई भी ज़ियाद के कमरे के आस पास ना भटके, इसरार साहब संजीदगी से कहते ऊपर की जानिब बढ़ने लगे। ज़ियाद के कमरे का दरवाज़ा नॉक किया तो कोई आवाज़ नहीं आई, तो वो अंदर गए, जहाँ गैलरी के पास ज़ियाद अपनी पीठ के ज़ख्म से लापरवाह पंचिंग बैग पर मुक्के बरसा रहा था। ज़ियाद बस करो, इसरार साहब तेज़ आवाज़ में बोले। ज़ियाद से बोले जो पसीने से भीगा हुआ था। इनकी बात पर ज़ियाद और ज़ोर से पंचिंग बैग पर मुक्के मारने लगा। अपनी माँ के लिए ही बस कर दो। इसको अपनी बात ना मानता देख इसको उसकी मांग का वास्ता देते लगे।
ज़ियाद का बढ़ता हुआ हाथ हवा में मुअल्लक हो गया। इसने एक नज़र तंज़िया अपने बाप पर डाली और कमरे में आ गया। क्यों खुद को तकलीफ़ दे रहे हो? इसरार साहब ने बेबस होकर पूछा। ज़ियाद कुछ नहीं बोला, बस तौलिया उठाकर अपना पसीना साफ करने लगा। इनको महसूस हो रहा था इसकी पीठ पर लगे टाँके खुल न खुल ही न गए हों। अपनी ही बेएहतियाती की वजह से इस पर ध्यान ही नहीं दिया। मैं तुमसे बात कर रहा हूँ ज़ियाद। इसरार साहब इसको खामोश देखकर फिर कहने लगे, आपकी खुदगर्जी की वजह से मेरी मासूम माँ को सब भागी हुई औरत कहते हैं। इनके साथ आपकी वजह से कितना बड़ा हादसा हो गया, कोई नहीं जानता, और एक आप हैं जो इतने पुरसकून से हैं। ज़ियाद काटदार लहजे में इनकी तरफ देख के बोला, तुम्हें कॉलेज में वो नहीं करना चाहिए था जो करके आए हो। इसरार साहब को शर्मिंदगी तो हुई ज़ियाद की बात पर वो, मगर वो खुद पर काबू करके बोल बोले, आपको डर नहीं लगता? एक बेटी के बाप है, अगर कल को इसका शौहर चटाक। ज़ियाद की बात बीच में ही इसरार साहब के लगे थप्पड़ में रह गई। ज़ियाद अपने चेहरे पर हाथ रख के लब भींच गया था। बहन है तुम्हारी, शर्म नहीं आई? दिल नहीं का बस के बारे में ऐसा बोलते हुए। इसरार साहब ऊंची आवाज़ में बोलने लगे, जिस पर ज़ियाद के चेहरे पर ज़ख्मी मुस्कुराहट आ गई। मेरा कोई नहीं है, मेरे सारे रिश्ते उस दिन मर गए जब मैं नौ साल बच्चे ने ये अल्फाज सुने थे कि इसकी माँ के चुप कर जाओ ज़ियाद, चुप कर जाओ। इसरार साहब अपने कानों पर हाथ रख के इसको खामोश रहने का कहने लगे, जो अपने माजी फिर दोहरा रहा था। क्यों हिम्मत नहीं हो रही सुनने में? सोचे मेरा क्या हाल हुआ होगा। तब ज़ियाद चिल्ला के पूछने लगा, अपने आप को बदल दो ज़ियाद, मैं बात करूँगा कॉलेज के एडमिन से, वो अपना फैसला ज़रूर बदलेगी। इसरार साहब सिर्फ इतना ही बोले, आप जाइए यहाँ से और कोई भी यहाँ मत आइएगा। ज़ियाद मुंह मोड़े इनसे बोला, पुरानी बातों को पुरानी बातों में कोई फ़ायदा नहीं, वो नहीं तुम हमारे साथ खुश रहो, भूल जाओ सब। सोनिया की ज़िंदगी इतनी ही थी, तुम कब तक इसकी मौत का ज़िम्मेदार मुझे समझोगे? इसरार साहब ने इसको समझाना चाहा। बेशक इतनी ही होगी, लेकिन जैसी हुई है इसकी वजह आप हैं और आप जाइए इससे पहले कि मैं कुछ गलत कर बैठूँ आपसे। ज़ियाद ज़ब्त की आखिरी हद छूता हुआ बोला, मैं प्यार करता हूँ तुमसे ज़ियाद, आप जा रहे हैं या मैं जाऊँ? ज़ियाद एक एक लफ्ज़ चबा के बोला, जिस पर वो बेबस होकर कमरे से निकल गए। ध्यान से डैड। इनका पाँव सीढ़ियों पर अटक रहा था जब एनी जल्दी से इनको बाजू से पकड़कर बोली, आपको डर नहीं लगता, एक बेटी के बाप है। एनी को देख के इनके कानों में ज़ियाद के अल्फाज गूंजे थे, तुम्हें कोई बहुत नेक दिल लड़का मिले जो बुज़दिल ना हो और ना खुदगर्ज, जिसको हीरे की पहचान हो, वो मेरे जैसा बिल्कुल ना हो। इसरार साहब इसके सर पर हाथ रख के बोलते चले गए, जबकि एनी अपने चेहरे पर हैरत के तासरात सजाए अपने बाप को जाता देखती रही। फिर कंधा उचका कर दौड़ कर kashmala के कमरे में गई।
ज़ियाद अपनी बनियान उतारी, आईने के सामने खड़ा हुआ अपने आप को देखने लगा। अपना चेहरा दूसरी तरफ करते इसने एक साइड पर खड़ा होता अपनी पीठ पर नजर डाली, जहां पट्टी से खून रस रहा था। वो बेतासिर निगाहों से देख रहा था। जब इसका मोबाइल बजने लगा, नाम देखा तो उसके चेहरे के तासीरात कुछ ढीले हुए। हेलो, ज़ियाद ने संजीदगी की आवाज़ में कहा। हेलो ज़ियाद, तुम ठीक हो? आज सुबह से मेरा दिल घबरा रहा था, सोचा इस वक्त तुम फ्री होगे तो कॉल करूँ। दूसरी तरफ नूर जहाँ की परेशान आवाज़ सुनकर इसने गहरी सांस ली। ठीक हो खाला, आप जान, आप कैसी हैं? ज़ियाद ने जवाब देकर पूछा। मैं ठीक हूँ, तुम्हारी आवाज़ मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही। नूर जहाँ इसके जवाब पर मुतमईन ना हुई। कुछ नहीं, बस ऐसे ही ज़ुकाम था, ज़ियाद ने टाला। अच्छा, दवाई ली? नूर जहाँ ने दूसरा सवाल किया। हाँ, मैं बाद में बात करूँगा आपसे, ज़ियाद माथा मसलते बोला। ठीक है, अपना ख्याल रखना, नूर जहाँ ने कहते कॉल काट दी। ज़ियाद मोबाइल रखते साइड टेबल का ड्रॉ खोल के इसमें से टैबलेट निकाल कर मुंह में डालकर पानी निकल गया। इसको अभी आराम चाहिए था, जो बस स्लीपिंग पिल्स ही दे सकती थी, वो जो हमेशा इस्तेमाल करता था। ब्रो कैसा है डैड अब? सोमिल हॉस्पिटल आकर अपने बाप से बोली, जो संजीदगी से बैठे थे। हम्म, अभी कुछ ठीक हुई है हालत इसकी, इमरान साहब ने जवाब दिया। मैंने ब्रो को देखा, इसको जिसने मारा, आप इस पर पुलिस के पुलिस से अंदर क्यों नहीं करवा रहे? इसको सज़ा मिलनी चाहिए जिसने ज़वारियार का ऐसा हाल किया। सोमिल आग बगोला होती बोली, तुम्हारे भाई की भी गलती है, इसको कॉलेज से निकाला गया है, इमरान साहब ने इसको कहा। तो क्या हुआ, कॉलेज सिर्फ एक ही तो नहीं है भाई, किसी भी यूनी में एडमिशन ले सकता है, सोमिल बाल झटक के बोली, जिस पर इमरान ने तासिफ से इसकी तरफ देखा, जिसके लिए कोई मामूली बात न थी। माँ को बताया अपनी? उन्होंने पूछा। हाँ, आ जाएगी कल तक, सोमिल ने जवाब दिया और बबल खाने लगी। कैसा गुजरा तुम्हारा टेस्ट? आशिर आज आरजू के पास आया था, जिसे इसको जरीना बेगम ने बताया था कि वो छत पर है, तो वो वहीं आ गया था जहां वो चारपाई पे बैठी मोबाइल में गेम खेलने में मगन थी। खुले बाल चेहरे के पास आ रहे थे, जिनको हटाने की इसने जहमत भी ना की थी। आशिर इसके साथ चारपाई पे बैठा और उसके बाल चेहरे से हटा के सवाल करने लगा, इतनी जल्दी ख्याल आया? दो दिन बाद पूछ रहे हो, टेस्ट कैसा गुजरा? आरज़ू बिना इसकी तरफ देखे नरोठे अंदाज में बोली, कुछ काम था वरना जल्दी पूछता। आशिर आशिर के चेहरे की मुस्कुराहट आ गई थी आरज़ू का फुला मुंह देख के। कौन सा काम था जो दो दिन तक चलता रहा? आरज़ू ने पूछा। क्रिकेट मैच था हमारा, आशिर उठ के इसके बालों में पिन लगाता बताने लगा। फिर हार गए? आरज़ू सीधी बैठ के तहज्जुद से बोली, अल्लाह का शुक्र है जीत गए, आशिर ने घूर के कहा। अच्छी बात है, आरज़ू ने हंसी रोक के कहा। अपना ची अपना चेहरा पीछे करो, मैं तुम्हारी चोटी बनाऊं। डाइन डायन लग रही हो, डायन, बिल्कुल खुले बालों में। आशिर ने इसके का, आशिर ने इसके बाल कुछ और बिगाड़ के कहा, मैं डायन लग रही हूँ तुमको? आरज़ू शौक में सवाल करने लगी, हाँ ना, बाल जो इतने बड़े बड़े खुले हुए हैं चेहरे पर। आशिर हंसी जब्त करते बोला, बड़ी हंसी आ रही है तो मैं। आरज़ू इसके दोनों गालों पर नजरें जमाती बोली, जहाँ इसके डिम्पल्स दिख रहे थे। नहीं तो? आशिर जल्दी से चेहरा नफ़ी में सर हिलाता बोला, तो चेहरा क्यों लाल हो रहा है और गंदे डिम्पल्स भी दिख रहे हैं? आरज़ू बुरा मुंह बनाए बोली। इसको जलन होती थी आशिर के चेहरे पर डिम्पल देखकर। वो कहती थी, अगर है तो इसके भी होते, वरना आशिर को क्यों, वरना आशिर को भी क्यों है। और ये बात आशिर जानता था, इसलिए वो जानबूझ के आरज़ू को चिढ़ाने के लिए हर वक्त अपनी डिम्पल्स की नुमाइश करता। मेरे खूब मेरे खूबसूरत डिम्पल्स को गंदे तो ना कहो, तुम्हें पता नहीं मैं इस अपनी क्लास में डिम्पल बॉय से जाना जाता हूँ और हमारे कॉलेज में जो लड़कियाँ होती हैं वो बहाने तलाशती हैं मुझसे बात करने के लिए, पर मैं इनको लिफ्ट ही नहीं करवाता। आशिर अपनी कमीज़ के कॉलर झाड़ के फ़ख्रिया लहजे में बताया, हम्म, इन सब की नज़र तो ख़राब है और कुछ नहीं, इसलिए तुम ज़्यादा शौक है ना बढ़ाओ। आरज़ू मुंह बना के अलग जाविये बनाते बोली, कभी देखना मेरी आईडी पर इंस्टाग्राम पर ही थ्री किए जी तो बस लड़कियां हैं। आशिर ने इसको और, और जलाया, बस लड़कियां ही गिनना और और अब चोटी बनाने की बात कही है तो कर भी दो। आरज़ू घूर कर इसको देखने लगी, हाँ आओ ठीक से बन बैठना। आशिर इसको बड़ी अम्माओं की तरह हिदायत देने लगा। मैंने कहा ना कुछ दिन पहले एक हॉरर मूवी देखी थी। आशिर इसके बड़े बालों को सुलझाते हुए बोला, हम्म तो? आरज़ू आंखें बंद किए बोली, इसमें एक लड़की होती है। आशिर ने इसके बाल बनाते हुए से अपने लहजे को तहजीसी बनाते हुए कहा, चुड़ैल? आरज़ू ने सवाल किया। हाँ, आशिर इसके बालों में रिबन डाल के जवाब दिया। फिर लास्ट में क्या होता है? आरज़ू को बस एंडिंग जाननी थी। अच्छी होती है वो लड़की है ना, मुझे तुम्हारी जुड़वा बहन लगी थी। आशिर ने मज़े से इसको बताया। तुम्हें मैं चुड़ैल लगती हूँ? आरज़ू कड़े तेवरों से इसको घूर के बोली, हाँ और नहीं तो। आशिर हंस के बोला, तो अब तो मैं तुम्हें बताती हूँ। आरज़ू उठते हुए बोली, जिस पर आशिर ने नीचे दौड़ लगाई। जाती कहाँ हूँ, रुको तुम। आरज़ू उसके पीछे आकर बोली, पकड़ के तो दिखाओ। आशिर लॉन्च में आता बोला, ये क्या हो रहा है? जरीना बेगम ने उनको भागता देखकर बोली, अम्मा आपको पता नहीं इसने मुझे चुड़ैल बोला है, मैं इसको छोड़ूंगी नहीं। आरज़ू सोफे पर रखकर किशन उठा के आशिर की तरफ आशिर की तरफ देखकर मारने लगी। आशिर नीचे झुका और ना लगने पर इसको ज़बान चढ़ाने लगा। बच्चे नहीं हो, आराम से बैठो एक जगह। जरीना बेगम घूर के आरज़ू से बोली, खाला। आरज़ू को बोले अब बस करें। आशिर पूरे लॉन्ज में भाग भाग के थक गया तो जरीना बेगम से सिफारिश करनी चाहिए। आरज़ू बस करती हो या मैं उतारूं?
जूता। जरीना बेगम ने अब को इसको खबरदार करना चाहा। अम्मा, आपकी चप्पल भी आज आशिर को मुझसे नहीं बचा सकती। आरज़ू गरम कफगीर लौ कर अपनी माँ के सामने डायलॉग मारा। इसकी बात पर आशिर ने ऐसे देखा जैसे कह रहा हो अपनी माँ की एक चप्पल की मार हो, जबकि जरीना बेगम आशिर को भागते और गहरी सांस भरता देखकर उन्होंने अपनी चप्पल पर हाथ रखा। आशिर ने इनका इरादा जानकर जल्दी से आरज़ू की तरफ आया। जब जरीना बेगम ने चप्पल उतार के आरज़ू की तरफ उछाली तो इसको तो नहीं, पर बहुत ज़ोर से आशिर को इसके सीने पर लगी, जिससे वह आंखें बंद कर गई। कुछ पल के लिए आरज़ू हैरत तो जर्दा हुई। जरीना बेगम परेशानी से इसकी तरफ आई थी। आशिर यहाँ बैठो, क्या ज़्यादा लगी है? जरीना बेगम उसको सोफे पर बिठा शर्मिंदगी से पूछने लगी, जिस पर आशिर का दिल किया कहे ज़्यादा नहीं खाला, बस पहले सांस लेने में मुश्किल हुई और कुछ नहीं। फिर बोला सिर्फ ये नहीं खाला जान, इतनी भी नहीं, आप शर्मिंदा क्यों हो रही है? इधर आओ, सुधर जाओ, अब तुम अब बच्ची नहीं रही, तुम्हारी वजह से आशिर को चोट लगी। जरीना बेगम ने आरज़ू को डपट के कहा, पर आरज़ू का ध्यान बस आशिर के हाथ पर था जिसने सीने पर रखा था जहाँ चप्पल लगी थी। अम्मा आपको क्या ज़रूरत थी चप्पल से मार वार करने की, और मैं आशिर के लिए पानी लेकर आती हूँ। आरज़ू अपनी बात कहती है आशिर के लिए पानी लेने चली गई। क्या हो गया इसका? जरीना बेगम ने हाथ अपना माथा पीटा। ये लो आशिर, पानी पियो। आरज़ू सोफे पर इसके साथ बैठती पानी का गिलास देते बोली, जबकि जरीना बेगम वहाँ से उठ गई। तुम्हें क्या ज़रूरत थी हीरोइन बन के सामने आ जाने की? ओहो, तुम्हें क्या ज़रूरत थी हीरो बन के सामने आ जाने की? आरज़ू उसको देखते बोली। मुझे लगा चप्पल ही है, कौन सा बंदूक की गोली है, पर तौबा, खाला तो जैसे पूरी ताकत चील उछालने में लगाती है, चप्पल उछालने में लगाती है। आशिर पानी का गिलास पी के बोला, हाँ हाँ, हम माँ की चप्पल किसी बंदूक से कम नहीं है, ऐसे ही तो नहीं डरती मैं। आरज़ू इसकी बात पर हंस के बोली, मैं इसलिए भी आ गया क्योंकि अगर तुम्हें लगता तो मुझे ये एहसास होता कि मेरी गलती की वजह से हुआ, और मैं अपनी गसन प्लस मोटू दोस्त को कभी तकलीफ़ में नहीं देख सकता। आशिर मुस्कुरा कर कहता इसके गाल खींच के बताने लगा, हाय सच्ची तुम कितने क्यूट हो आशिर, ऐसे ही तो मेरे दोस्त नहीं हो। आरज़ू इसके गालों को खींच के प्यार से बोली, अच्छा मैं घर जाऊंगा। आशिर उठता बोला, सही, आज अम्मा ने इतने अच्छे से तुम्हारी खातिर तवाज़ाई की तो तुम भूलने वाले नहीं। आरज़ू अब शरारती रूप में आकर कहा, सच है, पर बात है रुसवाई की, और मैं तो शुक्र अदा कर रहा हूँ अम्मी में खाला जैसी आदत नहीं चप्पल मारने की। आशिर हंस के बोला तो आरज़ू का कह कहा निकल।
हम दोनों कब से आपको कह रहे हैं, बस एक साल की बात है और आप इन सब की आप शिकायत नहीं मिलेगी। इसरार साहब और असदुल्ला इस वाक़े के बाद एडमिन को समझाने की कोशिश की, अब वो कुछ गलत नहीं करेंगे, बस एक साल की बात है, वरना इसका इनका सारा मुस्तकबिल ख़राब हो सकता है। पर एडमिन अपनी बात पर कायम थे, इसीलिए वो आज फिर आए थे। आपकी सही बात सही है, पर हमारे कॉलेज की भी इज़्ज़त का सवाल है। एडमिन वकार संजीदगी से बोले, हमने बच्चों को समझा दिया है, वो अपने अमल से शर्मिंदा है। असदुल्ला साहब ने कहा। ज़ियाद, alyadaan, Ahmad, वकास, हुमायूं, इन सबको शर्मिंदा होना क्या होता है, इसकी शर्त से भी वाकिफ़ नहीं। मैं मानूँ ही ना वो अपने अमल से कभी शर्मिंदा हो सकते हैं या एक पल भी एहसास हुआ होगा। एडमिन ने इनको शर्मिंदा कर दिया। आप हमारी खातिर इनको आखिरी बार मौका दें। इसरार साहब ने कहा, ओके बट लास्ट चांस, क्योंकि इनकी आखिरी साल है और इनकी जहान की जहानत की वजह से इनके टीचर्स को कोई शिकायत नहीं है कि वो पढ़ते नहीं। एडमिन वकार कुछ सोच के सोच के इनकी बात मान ली, जिस पर इन दोनों के चेहरे पर सुकून भरी मुस्कुराहट ने ले लिया। सो, आपको ये नॉवल कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। सो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।